जय हिंदोस्तो महिंद्रा गूरूप के स्टॉक महिंद्रा लॉजिस्टिक्स इस टॉक के पर स्टॉडी करने वाले हैं पिछली बार भी जून महने में हमने स्टॉडी के था जुलाई मेने के फिर्स टुक में समझ में आ रहा था 500 सब्सक्राओर था इसके रुकावट थी तो देखे कैसे उसको उपर की तरफ निकाला और जो उपर की तरफ एक हाय लगा था 567 जो में को समझ में और था 550-500 निकाला तो इस तरह से आप अच्छी स्टॉक को मतलब इन्हों स्टॉडी करोगे समझोगे और वहाँ इंवेस्ट ट्रेड करोगे तो लॉस होने की जो चांसे से वो आटोमेटिकली कम हो जाएगे पैसे बनने के चांसे जो है वो आटोमेटिकली बढ़ जाते हैं तो अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मैं आपको बता दू मैं खुद एक स्टॉक को म टाटा मोटर्स अपनी दूसरी रुकावट 455 इसको चूलिया है नेक्स्ट लंबी ओधिका किसी का नजरी आ है छे मैंने एक साल दो साल तो कॉंसो स्टॉक है जो बढ़िया करेक्ट हो गया है नीचे गिर गया है अपने इंपॉर्टन सपोर्ट लल्स का असपास आ गया है इंडस इंड बैंक 1100 रुपय के असपास काम कर रहा है तो चलिए फ्रेश टेडी शुरू करेंगे महिंद्रा लॉजिसिक सबसे पहले तो हर स्टॉक की नत दोनों चीज़ों को समझना है चाट पैटर्स को भी समझना है और फंडामेंटल्स को समझना है तो तो को सबसे पह करती है कॉटर ले रिजल्स कर जाता है उसको देखना है कमने कितना कमा रही है कितना लॉज कर रही है यहां पर चेक क्या करना है सबसे पहले बढ़ादू 4x4 का फॉर्मला को या दखना है फोर्वाड फॉर का मतलब क्या है देखिए पिछले चार कोडर के नंबर आपको च यह चार चीज और लास्ट चार वाटर तो देखो ऑपर इंट प्रॉफिट डिसमबर में कितना था 48 गुर्ड मार्च में बड़ा 51 गुर्ड जून में और बड़ा 66 कुरूड सप्रमेर में और बड़ा 68 कुरूड तो समझ में आ रहे पिछले चारों कॉटर में दीरे दीरे करक इस लाकि प्रॉट की किरावट नमबर अच्छे आ रहे उंप यह कंपने यह कोड़ों अबी अबिवी ब्रकराई हैं पिर नेक्स्ट एपिस्यान कि अर्निंक पर्शेर कितना था क्थ हैं 0.79 का था फिर रण हो गया बड़ात हुई 1.88 वा बड़ात हुई फिर रहल की गिरा पॉज़ी नमबस है कोई मतलब बीनों नेगेटिविटी है नहीं खास बस हल कीशे गिरावाट है पिछले कॉटर में नमबस ठीक टाक next हर company की balance sheet में जाना है balance sheet में researcher करना है Caligums reserves कितने है मतलब वो कितना पैसा है जो company के बास ऐसे बड़ा हुआ next company का बोर्रिंग जैनि कितना है और company का ऐसे डुझे reserves के लुझे मार्स में कितना है था 518 crode जो भी September में हल्की गिरावट around 30 crods की गिरावट देखने मिल रहे है 486 crods का अच्छा रिजवस है कमनी के पास अभी भी कमनी कास कर्ज कितना है कर्ज देखें मार्ज में 400 crods था भी बढ़के 138 crods है मतलब कर्ज में थल्की सी बढ़त हुई है next कमनी के से assets कितना है assets मार्ज में 1930 crods था भी बढ़के 245 crods के मतलब लगबग 300 crods के आसपास की जो assets है जी हां उसमें बढ़त हुई है तो 300 crods की बढ़त हुई है रिजर्स में 130 crods की कमी हुई है और कर्ज में भी सामने देखे 130 crods की बढ़त हुई है तो और अगर देखे तो balance sheet ठीक ठाक है कोई जाधा बड़ अच्छी बात भी नहीं है जाधा negative भी नहीं है मतलब ठीक ठाक सी balance sheet है और कर्ज की जो चिंता है उसको मतलब ignore कर सकते हैं क्यों कमदी के से बड़े assets है next कमदी की share holding pattern को भी देखना आपको share holding pattern देखे प्रमोटर्स के पास कितना है प्रमोटर्स के पास देखे 18% है कौन होल्ड करता है देखे मने महिंद्रा गूरूप जो है वो पूरी holding पॉब्लिक के पास याने की retail investors hold करते हैं तो share holding pattern भी अच्छी है तो overall अंगो का समझ में चौट का मार्केट काप है 96 की महंगी पीपर इस टॉक प्रेजिट लिगा है नंबस अच्छे है कोई नुकसान की बात नहीं हलकी से गिरावड है पिछले quarter में balance sheet अच्छी है बढ़िया asset से 22 क्रोड के उसके सामने चोटा कर्ज है 500 कितने क्रोड का पांच है 580 क्रोड को दिखकर की बात नहीं है results भी अच्छे है share holding pattern अच्छी है 85% M&M group के हाथ में है and FISDIS 30-31% and public के पास 11% now chart patterns पर आने वाले दिनों में क्या action हो सकता है उसको decode करने की कोशिश करेंगे सारे लेवल से इसको अपडेट करेंगे सबसे पहले तो पिछले दिनों स्टॉक जो है देखिए एक highlight करता हूं या पर बार बार देखिए कौन सो लेवल है जा पर बार बार support ले रहा है यह level जो है इसको देखिए बार बार जो इस लेवल के असपास support ले रहा है कहने का मतलब यह है इसके नीचे अगर stock बंद होता है ना तो stock में बड़ी रुकावड गिरावड देखते मिल सकती है तो यह जो level है काफी important है as a stop loss सारे trade resource का चक्तन stock जो है इस level के आसपास आके क्यों रुका विकावड देखे पिछली बार भी जब stock गिर रहा था जुलाए मैने में तो उसी level के आसपास support लेके फिर से उचला था तो I hope आप समझ पा रहे हो कि इस level का importance क्या है and last time जब भी stock ने लोल गा था वो था 19 December के आसपास साड़े 400 के आसपास लोल लागा के फिर से उचला था तो overall नीचे के तरफ के जो exact level निकल के आ रहा है जो closing कह सकते हमको weakest closing है वो क्या है वो है यह जल्दी से आपके सामने लिख दू it is 457 चारसो सताओन रुपए यह सबसे weakest closing है इस level के इसको ध्यान में अब यह stop loss के लिए है वो उन traders के लिए जो कुछ दिनों के लिए position मिनाते है ठीक है जैसे पास दिन साथ दिन दस दिन जो position hold करते हैं उनकी मैं बात करूँ 457 रुपए यह सबसे कमजोर closing है इसके नीचे stock बंदों का तो दबाओ जो है आपको देखने मिलेगा next अभी stock जो है particular range में फसे हो गया है and fundamentally अच्छे stocks है तो यहाँ पर देखिए December मिन की शुरुआत में रेंज में नीचे साड़े जादों का support बनाया उपर गया फिर से नीचे है फिर से वहां जाने की कोशिश कर रहा है इंफाक्ट आज का हाई है 500 रुपए का फस 499 तो उपर की तरफ जो र तेज की closing है इसके उपर बंद होना बहुत ज़रूरी है इसके उपर बंद होगा तब अच्छी तेजी देखने मिलेगी अब पांसो तीन रुपए का importance और क्या है traders के लिए उसके असफ़च जब stock जाएगा ना profit book करने में समझदा रही है क्योंकि उस range के असफ़च दबाव अब आने वाले कुछ महिनों की बात करेंगे अगर 503.25 इस लेवल के उपर बंद होना शुरू करता है कुछ दिन लगातार बंद होता है तो आने वाले कुछ महिनों में जिस range में stock जा सकता है वह सबसे पहले साड़े 500 और फिर 600 रुपया याद रखिए stock की circuit limit 20% है साड़े 500-600 यहां तक stock जा सकता है इस range में stock जा सकता है इसको चुछ सकता है शर्त क्या है 503.25 इसके उपर बंद होता है तो नेक्स्ट लंबी ओदी के लिए किसको investment करना है लेवल सिमिलर है 400 या 300 पे उस range के आसपास मिलता है लेवल थोड़े दूर लगेंगे बठां 20% की circuit limit फिर से है जो भी लंबी ओदी के लिए investment करते हैं make sure कीजिए हर quarter में company के results आते हैं हर तिन में results को देखिए उसको जानने के बाद अपनी position में add करना है या फिर मतलब इनो और shares मतलब इनो बेचने है उसको उपर भी काम जरूर करना है तो friends study आपको पसंद आई है study को like जरूर कीजिए अगर कोई सवाल है तो please comment section के दौरा जूड़िएगा हमसे जरूर जो भी logical सवाल होंगे उनके जवाब दिये जाएंगे आपको and comment section ही एक जरिया है जिसके द्वारा आप हमसे जूड़ सकते हैं दूसरे किसी भी social media app पर हम available नहीं है and फिर एक बार बता दू study आपके साथ share कर नहीं है वो भी उसको समझ में आजाए बस इस logic के साथ आपके सामने share करने की कोशिश करता हूं and आप इस talk के बार में क्या सोचते हैं आपकी राय comment section में mention जरूर कीजेगा तो शुक्रिया study देखने के लिए जय हिंद वन दे मातरम